नमस्कार बच्चों, आज के इस वीडियो में हम सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर के दूसरे Triggering मेथड के बारे में बात करेंगे और उसको बोलते हैं DV by DT Triggering method। बच्चों, नाम से ही समझ में आ गया होगा कि यहाँ हम वोल्टेज नहीं चेंज कर रहे हैं, बल्कि वोल्टेज के रेट ऑफ चेंज की हम बात कर रहे हैं। DV by DT मतलब वोल्टेज किस रेट से चेंज हो रहा है वही डिसाइड करेगा कि यहाँ Thyristor टर्न ऑन होगा कि नहीं होगा। तो आइए इस टॉपिक को हम अच्छे से समझते हैं बच्चों। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मैंने एक Thyristor लिया जिसके चार लेयर्स हैं, पी एन पी एन और तीन जंक्शन है, J one, J two and J three. बच्चों, जैसे ही मैंने इसके एनोड टर्मिनल को बैटरी के बैटरी के पॉजिटिव लेयर से कनेक्ट किया और इसके कैथोड टर्मिनल को मैंने बैटरी के नेगेटिव लेयर से कनेक्ट किया, आप देख रहे होंगे जे वन जंक्शन हो जाएगा फॉरवर्ड बायस, जे थ्री जंक्शन हो जाएगा फॉरवर्ड बायस और जे टू जंक्शन होगा रिवर्स बायस। मैंने गेट से कोई Triggering नहीं किया, मीन्स गेट की करंट की वैल्यू कितनी होगी, जीरो। अब बच्चों, इस DV by DT Triggering method का कंसेप्ट यहीं से डेवलप होता है, क्योंकि इसमें कुछ हम एक्स्ट्रा करते नहीं है, कोई बायसिंग नहीं करते, कोई Triggering नहीं करते। होता क्या है बच्चों इसके अंदर कि मेरा जे टू जंक्शन जब रिवर्स बायस है तो जे टू जंक्शन के आसपास बहुत सारे चार्ज कैरियर जमा हो जाते हैं। अब इन चार्ज कैरियर के जमा होने से ये कुछ ऐसा फील होता है कि ये एक कंडक्टिंग प्लेट है, ये एक कंडक्टिंग प्लेट है और इन दोनों प्लेट के बीच में एक डिप्लेशन लेयर, एक बैरियर के फॉर्म में, यानी डायइलेक्ट्रिक मटेरियल जमा हो गया, जो कि सेम एक कैपेसिटर का फेनोमेनन होता है। कैपेसिटर के अंदर क्या होता है बच्चों, दो पैरेलल प्लेट जिनके बीच में जब हम कोई डायइलेक्ट्रिक मटेरियल लगाते हैं, डायइलेक्ट्रिक मतलब वो इलेक्ट्रिक चार्ज भी हो सकता है, तो ये इसके अंदर एक कैपेसिटेंस डेवलप होता है। सेम ये फेनोमेनन यहाँ जे टू जंक्शन के ऊपर डेवलप हो रहा है और इसी फेनोमेनन के डेवलप होने की वजह से मैंने मान लिया कि इस जे टू जंक्शन के अंदर एक कैपेसिटेंस डेवलप होगा जिसकी वैल्यू होगी सी। अब इस कैपेसिटेंस के करस्पॉन्डिंग जो चार्ज कैरियर है इसके अंदर वो मैंने क्यू माना। तो बच्चों यहाँ आप देखेंगे एक सिंपल सा मैथमेटिकल फॉर्मूला है, charge equal to capacitance into potential means applied voltage. अब दूसरा इक्वेशन मैं लूंगा, जब हम करंट की बात करते हैं तो बेसिकली करंट के बहुत सारे डेफिनेशंस होते हैं, जिसमें एक कॉमन सा डेफिनेशन है कि करंट किसी भी कंडक्टर के अंदर rate of flow of charge को रिप्रेजेंट करता है, यानी चार्ज किस रेट से फ्लो हो रहा है वो करंट बताता है। तो I equal to मैंने dQ by dt ले लिया सेकेंड इक्वेशन। अब मैं क्या करने वाला हूं बच्चों, इस इक्वेशन फर्स्ट को इक्वेशन सेकंड में पुट करूंगा तो आप यहाँ देखिए I equal to D Q के जगह पे मैं पुट करूंगा C into V divided by D T. अब यहाँ पे जो मैंने C की बात करी थी, कैपेसिटेंस की बात करी थी, वो कैपेसिटेंस अगर फिक्स है, कांस्टेंट है बच्चों, तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पे V वेरिएबल होगा तो I इक्वल टू हो जाएगा C dV by dt। और आप सब जानते हैं कि अगर मैं कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन करूंगा तो उसकी वैल्यू क्या हो जाती है बच्चों, जीरो। तो इसीलिए यहां से इक्वेशन बन जाएगा I equal to C dV by dt। अगर C कांस्टेंट है तो एक इस इक्वेशन नंबर थ्री को मैं यूज करके लिख सकता हूं कि यहाँ पे I जो यानी करंट जो होगा वो प्रोपोर्शनल होगा किसका बच्चों, dV by dt, यानी rate of change of voltage with respect to time. और इसी से यहाँ पे कंसेप्ट डेवलप हुआ कि अगर मुझे इस J2 जंक्शन को फॉरवर्ड बायस बनाना है, यहाँ के इमोबाइल आयंस को आयन में कन्वर्ट करना है, मोबाइल में कन्वर्ट करना है, तो मुझे करंट की वैल्यू बढ़ानी पड़ेगी और इस करंट की वैल्यू को बढ़ाने के लिए मुझे अपने वोल्टेज का रेट ऑफ चेंज अप बढ़ाना पड़ेगा। तो जब मैं dV by DT triggering की बात करता हूं तो इनडायरेक्टली मैं इस J2 जंक्शन को फॉरवर्ड बायस में करने की बात करता हूं और वो फॉरवर्ड बायस में करने के लिए मैं यहाँ पे dV by dt की वैल्यू को इंक्रीज करूंगा और जैसे ही dV by dt का वैल्यू एक रेटेड वैल्यू को अचीव कर लेगा, उस कंडीशन में J2 जंक्शन के जो इमोबाइल आयन होंगे वो मोबाइल हो जाएंगे और वो डिवाइस रिवर्स बायस से फॉरवर्ड बायस में कन्वर्ट हो जाएगा और मेरा डिवाइस कंडक्ट करने लगेगा। That is called dV by DT triggering method. बच्चों, इस मेथड का एडवांटेज ये है कि यहाँ मुझे पिछले मेथड की तरह मीन्स फॉरवर्ड ब्रेकओवर वोल्टेज की तरह breakdown voltage, forward breakover voltage को अचीव करने की जरूरत नहीं है, मुझे अपने डिवाइस को ब्रेकडाउन कराने की जरूरत नहीं है और इसीलिए इस मेथड को हम प्रीफर करते हैं। लेकिन उस मेथड के अपने कुछ कंस्ट्रेंट्स हैं। मैं dV by dt बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ा सकता, वरना उसे हीटिंग इफेक्ट भी डेवलप होगा और उस J2 जंक्शन के आसपास के जो भी आयंस होंगे वो डैमेज हो जाएंगे, मेरा J2 जंक्शन बर्नआउट हो जाएगा। लेकिन ओवरऑल ये फॉरवर्ड ब्रेक ओवर वोल्टेज से प्रीफरेबल मेथड है, इसलिए हम इसको यूज करते हैं। बच्चों, अगले वीडियो में हम नेक्स्ट मेथड के बारे में बात करेंगे। That's all about this video. Thank you very much.